नमस्कार दोस्तों, अगर आप बिगिनर हैं, export import business करना चाहते हैं या फिर एक ऐसे प्रोडक्ट की तलाश में हैं जिसमें आप बहुत ही कम कॉस्ट लगाकर कई गुना प्रॉफिट कमा सकें, तो ये वीडियो आपके लिए ही है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं कि ऐसे प्रोडक्ट के बारे में और आपको लाइव दिखाऊंगा कि इंटरनेशनल मार्केट में ये प्रोडक्ट कितने रुपए तक का सेल हो रहा है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं मिट्टी के बर्तन के बारे में। हमारे India में हर घर में पाए जाने वाला मिट्टी का घड़ा या मिट्टी के बर्तन इंटरनेशनल मार्केट में जो इंटरनेशनल बायर हैं वो काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं और काफ़ी अच्छी कीमत पर उन इंडियन मिट्टी के बर्तनों को खरीदते हैं। तो अगर आप कम इन्वेस्टमेंट लगाकर export बिज़नेस करना चाहते हो और डॉलर्स में पैसा कमाना चाहते हो तो इन मिट्टी के बर्तन का export बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं लाइव कंप्यूटर स्क्रीन पर कि ये प्रोडक्ट की डिमांड कितनी है और कहां सेल हो रहे हैं और किस प्राइस पर सेल हो रहे हैं, तो आप भी ये बिज़नेस को कर सकते हैं और लाखों रुपए का प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। चलिए कब चलते हैं आगे कंप्यूटर स्क्रीन पर और देखते हैं ये मिट्टी के बर्तन कितने रुपए में export हो रहे हैं।
तो दोस्तों, जैसा कि हम लोग बात कर रहे हैं मिट्टी के बर्तन के export के बारे में, अगर आप export import business करना चाहते हैं, एक स्टार्टअप करना चाहते हैं या फिर ऑलरेडी export इंपोर्ट कर रहे हैं और प्रोडक्ट एड ऑन करना चाहते हैं अपने बिज़नेस में, तो आप मिट्टी के बर्तन का भी export कर सकते हैं और ये काफ़ी अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी के साथ India से दूसरे देशों में export किया जाता है, सेल किया जाता है। ये वेबसाइट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसका नाम इट्सी डॉट कॉम है, जो कि ecommerce साइट है। जिस तरह से India में अमेजॉन, फ्लिपकार्ट काम करती है, उस तरह से वर्ल्ड वाइड हर कंट्री में अपनी कुछ साइट्स होती हैं जो कि वहाँ काफ़ी फेमस रहती हैं। तो इट्सी भी ऐसी एक साइट है अमेजॉन की तरह। यहाँ पर जो हैंडमेड प्रोडक्ट होते हैं वो export किए जाते हैं, सेल किए जाते हैं। तो जो इंडियन सेलर है वो इस वेबसाइट के थ्रू भी export कर सकते हैं अगर आप एक ecommerce export business में अपना काम करना चाहते हैं, export करना चाहते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर स्क्रीन पर आपको कुछ मिट्टी के बर्तन हैं वो मिल जाएंगे जो कि ऑलरेडी India के जो सेलर हैं उन्हें सेल कर रहे हैं, export कर रहे हैं। तो ये एक नॉर्मल क्ले वाटर पॉट है जिसे हम लोग हिंदी में मिट्टी का घड़ा बोलते हैं। तो आप देख सकते हैं इसकी जो प्राइस है वो twelve thousand seven hundred and thirty eight rupees है। बारह हज़ार रुपये का ये मिट्टी का घड़ा India से ऑलरेडी export हो रहा है। कितने का यहाँ पर मिल जाता है, क्या कॉस्टिंग आती है, वो आप अपने आप अनुमान लगा सकते हैं। भेजने के चार्जेस भी यहाँ पर नॉमिनल होते हैं। अगर आप प्रॉपर export ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या चार्जेस लगते हैं। यहाँ पर काफ़ी अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी के साथ ये जो मिट्टी का घड़ा है ये ऑलरेडी India से export हो रहा है। अगर हम और प्रोडक्ट की बात करें और क्या-क्या प्रोडक्ट India से export हो सकते हैं इस तरह के, तो आप देखिए आपकी स्क्रीन पर आया ये वाटर बॉटल है जो कि हैंडमेड क्ले वाटर बॉटल है। एक लीटर की ये वाटर बॉटल है और ये थ्री थाउजेंड से ज़्यादा की ऑलरेडी यहाँ से सेल हो रही है, export हो रही है। तो ये एक ऐसा प्रोडक्ट है, यहाँ पर आपका इन्वेस्टमेंट काफ़ी कम लगेगा, प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी अच्छी रहेगी।
और यहाँ पर आपको कोई इन्वेंट्री मैनेज नहीं करनी है, कोई डिफरेंट डिफरेंट एसकेयूज़ मेंटेन नहीं करने हैं। एक सिंपल प्रोडक्ट है जो कि हमारे India में हर जगह आपको मिल जाएगा। सोर्सिंग की यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, इजीली सोर्स आप कर सकते हो, अच्छी क्वालिटी में जो प्रोडक्ट है बनवा सकते हो और बहुत अच्छे प्रॉफिट के साथ India से export कर सकते हो। तो आप देख सकते हैं करीब थ्री थाउजेंड की बॉटल है जो ऑलरेडी export हो रही है। उसके अलावा आप देखिए आपकी स्क्रीन पर है ये क्ले हांडी, जो हांडी पोर्ट होता है वो जो है seven thousand one hundred and sixty one rupees का export हो रहा है India से, यहाँ से ऑलरेडी जा रहा है। तो आप देख सकते हैं ये मिट्टी के जो यूटेंसिल्स हैं, मिट्टी के जो बर्तन हैं, वो बहुत अच्छी प्राइसिंग के साथ ऑलरेडी India से export हो रहे हैं, India से बाहर जा रहे हैं। तो आप भी इस तरीके का बिज़नेस कर सकते हैं, इन मिट्टी के बर्तन में अपने export का फ्यूचर ढूंढ सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत कम इन्वेस्टमेंट में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिल जाएगा, काफ़ी अच्छी अमाउंट आप यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। अब ये किस तरह से export होते हैं, क्या इनका तरीका है, कैसे आप यहाँ लिस्ट करेंगे, डॉक्यूमेंटेशन की क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, उसके लिए आप हमारे चैनल पर जो दूसरी वीडियोज़ हैं उन्हें जाके देख सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी प्रॉब्लम है, आप जानना चाहते हैं फर्दर इसके बारे में, तो हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम आपकी डेफिनेटली हेल्प करना चाहें। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।